Hello friends,
welcome back to Darpan boutique.
तो कैसे हैं आप सभी?
आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ इस टाइप का ड्रेस बनाना, क्योंकि आप लोगों ने इस टाइप के ड्रेस की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट की है। इंस्टाग्राम पर फोटो सेंड करके पूछा है कि इस टाइप का ड्रेस इंस्टाग्राम पर आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंडिंग में चल रहा है, तो हम लोग आपको बनाना सिखा दें, क्योंकि आप लोगों को ना ये चोली वाला जो पैटर्न है ना ये समझ नहीं आता कि कितना रख लें, कैसे बना लें, तो इसलिए हमने कहा आपको चलो ठीक है बनाना सिखा देते हैं, क्योंकि आप लोगों की बहुत ज़्यादा रिक्वेस्ट आ रही है और आप लोग हमसे इतना प्यार करते हैं तो हम लोग फिर आपकी डिमांड पूरी करने के लिए मजबूर हो जाते हैं। तो चलिए करते हैं अब
कटिंग करना स्टार्ट। फ्रेंड्स, इस ड्रेस को बनाने के लिए हमने लिया है छः मीटर फैब्रिक, जिसमें से हमने सवा दो मीटर दुपट्टे के लिए अलग कर दिया है और बचा है ये हमारा पौने चार मीटर। जो हमारी ऊपर की ड्रेस बनेगी वो रहेगी हमारी पौने चार मीटर में। इसके लिए लिया है हमने organza fabric. Organza fabric लंबाई में लिया है हमने पौने चार मीटर और चौड़ाई में लिया है ये फोर्टी फोर इंच का। और अस्तर के लिए लिया है हमने बटर क्रैप और अस्तर लिया है तीन मीटर और चौड़ाई में है ये चालीस इंच का। अस्तर को हमने खोलकर सिंगल कर लिया है। इसमें सबसे पहले हम चोली कटिंग करेंगे, तो अस्तर को यहाँ से डबल कर लेंगे दोनों किनारे मिलाकर और एक बार और फोल्ड कर लेंगे, तो ये हो गया हमारा फोर फोल्ड। अगर आपका साइज बड़ा है तो आप नॉर्मली जैसे चोली कटिंग करते हैं वैसे कर लीजिए। इसमें जो चीज अलग होगी वो मैं आपको बता दूंगी। सबसे पहले लगाएंगे हम शोल्डर के निशान, तो कपड़े को सीधा करने का निशान लगा लेना है। अब इसके बाद लगाएंगे हम शोल्डर को डाउन करने का निशान। पौने एक इंच हमने इसको डाउन कर लिया है। शोल्डर रखेंगे हम पौने सात इंच के। आर्महोल्स रखेंगे हम साढ़े छः इंच पर। यहाँ से इंची टेप को रखेंगे। अब चोली की लंबाई का निशान लगाएंगे। साढ़े तेरह इंच की चोली है तो साढ़े चौदह इंच पर निशान लगा लेंगे। एक इंच हमने इसमें एक्स्ट्रा ले लिया है, आधा इंच हमारा यहाँ पर सिलाई में दबेगा और आधे इंच ऊपर दबेगा, तो एक इंच हमारा कवर हो जाएगा। अब हम लगाएंगे फिटिंग के निशान। सीने की फिटिंग हमारी इकतीस इंच की है, दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो तैतीस हो जाएगा। तैतीस का चौथाई भाग करेंगे तो सवा आठ इंच आएगा। सवा आठ पर निशान लगा लेंगे, आठ और दो पॉइंट। कमर हमारी पच्चीस इंच की है, दो इंच लूजिंग ऐड करेंगे तो सत्ताईस हो जाएगी। सत्ताईस का चौथाई भाग करेंगे तो पौने सात इंच आएगा, सात में दो पॉइंट कम, पौने सात पर निशान लगा लेंगे। अब इन निशानों को लंबा कर लेंगे, इसको इससे मिला देंगे। यहाँ पर दो इंच का मार्जिन ले लेंगे। यहाँ पर एक सीधी लाइन खींचना है। अब यहाँ से इंच टेप रखेंगे और एक इंच पर निशान लगाएंगे। अब आर्महोल्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अब इन्हीं निशानों पर से कटिंग कर देंगे। एक कट हमें यहाँ पर लगाना है, एक कट हमें यहाँ कमर के पास और एक यहाँ सेंटर में। चोली को भी साइड में कर देंगे। अब हमने अस्तर को खोलकर सिंगल कर लिया है, दोनों कोने मिलाकर इसको डबल कर लेंगे। अब इस साइड से पकड़ेंगे और इसको इस साइड घुमा देंगे और इसका ओरेप शेप बना लेंगे। अब ये वी वाले हिस्से में से हमें कमर की कटिंग करना है, तो कमर की फिटिंग हमारी पौने सात इंच निकली थी, तो यहाँ से निशान लगाना है पौने सात इंच पर। अब यहाँ से इंची टेप को रखेंगे और इसको मेजर करके देख लेंगे ये कितना आ रहा है, साढ़े नौ इंच। तो साढ़े नौ नौ इंच पर निशान लगाना है। और इसमें हमने एक्स्ट्रा नहीं लिया है क्योंकि ये ओरेप की वजह से अपने आप ही ये थोड़ा सा बढ़ जाएगा। चोली की लंबाई हमारी साढ़े तेरह इंच की थी, तो यहाँ से इंची टेप को साढ़े तेरह इंच ऊपर छोड़ देना है। इतना हमारा सिलाई में दबेगा तो यहाँ से छोड़ेंगे साढ़े तेरह इंच। अब लंबाई का निशान लगाएंगे। लंबाई हमारी चवालीस इंच की है, अस्तर में हम तिरतालीस इंच कटिंग करेंगे क्योंकि ये ओरेबी कपड़ा है इसलिए ये बढ़ जाएगा बाद में और लटकने लगेगा। तिरतालीस तिरतालीस पर निशान लगा लेंगे। अब इन्हीं निशानों पर से कटिंग कर देंगे।
अस्तर की कटिंग तो हमारी हो गई है। अब ले लिया है हमने अपना organza fabric, इसको डबल कर लेंगे और एक बार और फोल्ड कर लेंगे और अपनी चोली लेंगे, इसके ऊपर रख लेंगे और इसी की बराबरी से कटिंग कर देंगे। चोली हमारी इसमें से निकल गई है और ये जो हमारा फोर फोल्ड में कपड़ा रखा है ऐसा ही रखे रहने देना है और इसमें से निकालेंगे हम स्लीव्स। यहाँ से इंची टेप को रखना है। आस्तीन की लंबाई हमारी बाईस इंच की है, साढ़े बाईस पर निशान लगाएंगे क्योंकि आधा इंच हमारा ऊपर सिलाई में दब जाएगा और एक इंच नीचे फोल्ड करने का बढ़ा लेंगे। आस्तीन की फिटिंग आठ इंच की है, उसका आधा हो जाएगा चार और यहाँ पर दो इंच का मार्जिन ले लेंगे। अब यहाँ पर सीधी लाइन खींच लेंगे। अब यहाँ से इंची टेप को रखना है और साढ़े तीन इंच पर निशान लगा लेना है। यहाँ से लेके यहाँ तक की चौड़ाई रखना है हमें सीने का चौथाई भाग और प्लस एक इंच, सवा आठ की जगह सवा नौ इंच, सवा नौ इंच पर निशान लगाएंगे। अब यहीं से स्लीव्स का शेप ड्रॉ करेंगे। अब ये राउंड वाला स्केल लेना है और इसको इस साइड से रखना है और यहाँ से स्लीव्स का शेप ड्रॉ कर लेंगे। अब इन्हीं निशानों पर से कटिंग कर देंगे। यहाँ पर कट लगा देंगे और एक कट यहाँ सेंटर पे लगाना है। दो कपड़े पकड़ेंगे और नीचे वाले दो में गोलाई करना है। यहाँ से यहाँ तक एक इंच छोड़ना है और इसके बाद यहाँ से एक इंच की गोलाई करना है और यहाँ पर डेढ़ इंच पहले ख़त्म कर देना है। स्लीव्स की कटिंग हमारी हो गई है। अब इस कपड़े को खोलकर सिंगल कर लिया है, दोनों कोने मिलाएंगे और इसको डबल कर लेंगे। अब इसका भी ओरेप शेप बनाना है हमें, जैसे हमने अस्तर का बनाया था। अब अस्तर को लेना है और इसके ऊपर रख लेना है। इसी की बराबरी से कमर की कटिंग कर लेना है। अब यहाँ से साढ़े तेरह इंच छोड़ना है चोली का, लंबाई का निशान लगाएंगे। लंबाई हमारी चवालीस इंच है तो पैंतालीस इंच पर निशान लगाएंगे क्योंकि यहाँ पर एक इंच फोल्ड करने में चला जाएगा। अब इंची टेप को लेंगे और वापस से खींच लेंगे और इसको मेजर करके देख लेंगे। ये हमारा बत्तीस इंच का आ रहा है। अब बत्तीस बत्तीस पर निशान लगाना है। अब इसी निशान पर से कटिंग कर देना है। घेर की कटिंग भी हमारी हो गई है और ये जो फैब्रिक बचा है साइड से, ये हमारे सामने की डिजाइन के लिए काम में आएगा। अब ले ली है हमने अपनी चोली। पहले बैक साइड का गला कटिंग करेंगे। गले की विड्थ हम ढाई इंच रखेंगे और गले की लंबाई ढाई इंच, नीचे साइड भी ढाई इंच विड्थ रखना है। लाइन खींच के बॉक्स बना लेंगे और इसमें गोल गला ड्रॉ कर लेंगे। यहीं से कटिंग कर देंगे। बैक साइड का हमारा गला कटिंग हो गया है। फ्रंट साइड को ले लेंगे। यहाँ से एक इंच पर निशान लगाना है और एक इंच पे गोलाई कर देना है। अब इसी निशान पर से कटिंग कर देना है। आर्मोल्स की कटिंग हो गई है। अब करेंगे नेक की कटिंग। तो यहाँ से ढाई इंच पर निशान लगाएंगे। गले की विड्थ हमने रखी है ढाई इंच और गले की लंबाई रख रहे हैं हम छः इंच की। यहाँ पर भी ढाई इंच। लाइन खींच के बॉक्स बना लेंगे। तो यहाँ से इंची टेप को रखेंगे, ग्यारह इंच पर निशान लगाएंगे और यहाँ से रखेंगे पाँच इंच पर निशान लगाएंगे। यहाँ पर लाइन खींच लेंगे और एक लाइन यहाँ पर भी खींच लेंगे। अब हमें यहाँ से इंची टेप को रखना है और यहाँ पर चार इंच पर निशान लगाना है और यहाँ से एक सीधी लाइन रहेगी, यहाँ से इसको घुमा देना है।
यहाँ से हमने ये वाला शेप दे दिया और यहाँ पर देना है हमें मटके टाइप का शेप। तो यहाँ से तो हमारा सीधा ही रहेगा, यहाँ से लेकिन हमको थोड़ा सा इसको घुमाते चलना है। हल्का हल्का सा हम घुमाएंगे और इसको राउंड कर लेंगे इस टाइप का। अब जैसा हमने शेप ड्रॉ किया है इसी के ऊपर से हम इसकी कटिंग कर देंगे। पर कटिंग करने से पहले आप एक चीज़ और ध्यान रखिएगा, हमारा ये साइज़ कम है इसलिए हमने ये लंबाई में ग्यारह इंच और चौड़ाई में दस इंच लिया है। अगर आपका साइज़ बड़ा रहेगा तो फिर आपको ये लंबाई में बारह से तेरह इंच रखना होगा और चौड़ाई में भी आपका जितना चेस्ट का नाप है उसके हिसाब से आप इसको थोड़ा और बड़ा ले लीजिए इस शेप को, तब आपका सही बनेगा। अब हम इसकी कटिंग कर लेते हैं। गले की कटिंग हमारी हो गई है। अब ये वाला जो फैब्रिक है, एक प्लेन फैब्रिक लेना है हमें, अलग से जो हमारे पास बचा हुआ है उसमें से यहाँ से ले लेंगे और इसको डबल करके रखेंगे। अब इस कपड़े को इससे एक एक इंच बड़ा काटना है हमें। ऐसे आपको एक एक इंच दूरी से निशान लगा लेना है और इस साइड से हमें फिक्स लेना है। अब हम इसकी कटिंग कर देंगे। तो ये हमने एक्स्ट्रा फैब्रिक निकाल लिया है। अब लेना है हमें अपना organza fabric. अब ये जो हमारा बचा हुआ organza fabric है ये वही लिया है हमने। इसमें से हमें इतनी बड़ी पट्टी निकालना है कि इसकी चौड़ाई की बराबरी से आ जाए और पूरी लंबी पट्टी हम निकाल लेंगे। लंबी पट्टी हमने इसमें से निकाल ली है। इसी के साथ हमारे नेक की कटिंग भी कंप्लीट हो गई है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि ये वाले, इस वाले फैब्रिक से इसको हमने एक इंच बड़ा क्यों कट किया है। देखिए, जब हमारी यहाँ पर सिलाई लगेगी तो ये हमारा आधे इंच बढ़ जाएगा, आधे इंच ये हमारा बढ़ जाएगा और जब हम इसे इसको ऊपर स्टिच करेंगे तो आधे इंच हमें सिलाई के लिए भी चाहिए पड़ेगा, तो दोनों आधा आधा इंच मिलाकर हो जाएगा एक इंच। इसलिए हमने इस फैब्रिक को एक इंच बड़ा कटिंग किया है। इसी के साथ हमारी पूरी फ्रॉक की कटिंग कंप्लीट हो गई है। I hope आपको ये अच्छे से समझ में आ गई होगी। मैंने नेक को बहुत अच्छे से समझाने की कोशिश की थी आपको कि ये नेक समझ में आ जाए आपको, और शायद आ भी गया होगा। अगर आपको ये नेक और इस फ्रॉक की कटिंग समझ में आई है और पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। अब आपको प्रीति उतने ही आसान तरीके से सिलना भी बताएगी।
तो चलिए फ्रेंड्स, करते हैं हम अपनी डिज़ाइनर वाले नेक वाली फ्रॉक की स्टिचिंग करना स्टार्ट। सबसे पहले ये हमारा नीचे का घेर है, ये हमारी स्लीव्स हैं और ये रही हमारी चोली। और ये चोली में जो नेक में फैब्रिक यूज होगा ये रहा हमारा नेक का डिज़ाइन वाला, डिज़ाइन के लिए फैब्रिक। और इसमें हम ये वाली लेस यूज़ करने वाले हैं, तो लेस आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो सबसे पहले हम स्टार्टिंग करेंगे चोली बनाने से, क्योंकि यही सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट है इसमें। तो ये ले ली हमने चोली और सबसे पहले हमें क्या करना है, ये जो organza fabric है इसको हमें खोल के सिंगल करके रखना है और इसको कर लेना है उल्टा। उल्टा करने के बाद ये हमें बैक पार्ट लेना है और बैक पार्ट को यहाँ पर रख देना है। अब इसको सभी जगह से कच्ची सिलाई लगाकर अटैच कर लेंगे। कच्ची सिलाई लगाकर इसको हमने सभी जगह से अटैच कर लिया है। जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हो रहा था उसकी हमने फिनिशिंग भी कर दी है। तो अब हमें लगाना है नेक में पट्टी।
तो नेक के नाप से हमें एक पट्टी कट कर लेना है। तो ये हमने पट्टी ली और यहाँ से इसको बाहर साइड से पतला पतला फोल्ड कर लेना है। इसके बाद इसको हम यहाँ पर रखेंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे। पट्टी को अटैच कर दिया और इसमें गोलाई थी तो हमने कट्स भी लगा दिए हैं। अब इस मार्जिन को हमें यहीं रखना है, पट्टी को इस साइड करके एक सिलाई लगा देना है। तो अब हमारा बैक का गला तो रेडी हो चुका है। अब हम बनाएंगे फ्रंट वाला नेक। ये हमने फ्रंट का organza fabric और ये लिया हमने अस्तर। तो इसको हमें खोल के रखना है सीधा करके। इसके ऊपर हम ये रखेंगे चोली, इसको उल्टा करके रखना है। और अब यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक हम इसको सिलाई लगाकर अटैच कर देंगे। एक सेंटीमीटर दबाते हुए हमने यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक सिलाई लगा दी। अब ये जो एक्स्ट्रा फैब्रिक है अंदर वाला, इसको हम कट कर देंगे। अब यहीं से हमें स्टार्ट करना है कट्स लगाना। और इसमें हमने यहाँ से लेके पूरे में कट्स लगाए हैं क्योंकि इसमें मटका वाला गला बना है तो मटके गले में पूरे में ही गोलाई होती है। अब इसके बाद हमें इसको इस साइड करना है, अस्तर को मार्जिन इसी साइड रहेगा और अस्तर इस साइड कर देना है और इसके ऊपर एक हम फिनिशिंग की सिलाई लगाएंगे। अब ये वाली सिलाई लगाने के बाद यहीं से हमें इस मार्जिन को ऐसे अंदर पलट देना है। ये देखिए ऐसे अस्तर अंदर चला गया पलट के और हमारा organza ऊपर आ गया। तो यहीं से अब हम इसको लेंगे और यहाँ से ऐसे पकड़ते जाएंगे और इसके ऊपर एक बूट की सिलाई लगाकर इसको अटैच करते जाएंगे। अब यहाँ से लेके यहाँ तक पूरा नेक तो हमारा रेडी हो गया है मटके वाला। तो अब हमें यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक इसको कच्ची सिलाई लगाकर अटैच कर देना है। अब हमने इसको सभी जगह से अटैच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक की फिनिशिंग कर दी है। तो इतना काम हमारा हो गया है। जो एक इंच हमने बड़ा फैब्रिक कट किया था इस वाले को लेना है, इस वाले को लिया हमने और ये जो हमारा एक्स्ट्रा फैब्रिक जो हमने यहाँ के लिए एक पट्टी निकाली थी इसको लेना है। इसको हमें सीधा करके रख लेना है, इसको हमें उल्टा करके रखना है। इसको उल्टा करके रख लिया। अब यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाएंगे और इसको अंदर पलटेंगे। यहाँ पर आपको एक सेंटर में कट लगा देना है और इसमें गोलाई है इसलिए थोड़े से कट आप यहाँ पर भी लगा लीजिए। इसके बाद आपको करना है इसको इस साइड और इसके ऊपर एक सिलाई लगाना है। अब इसको लेंगे और पूरा अंदर पलट देंगे और इसके ऊपर यहाँ से लेके यहाँ तक एक बूट की सिलाई लगा देंगे। यहाँ पर सिलाई लगाने के बाद इसको हम हटाएंगे और ये जो हमारी सेंटर की लाइन दिख रही है इसके ऊपर एक निशान लगा देंगे। तो ये वाली लाइन ड्रॉ करने के बाद अब हमें इसमें बनाना है प्लेट्स और इनका डायरेक्शन रखना है हमें ऊपर साइड, सामने साइड रखेंगे। तो किस तरह से लेना है इसकी सेंटर लाइन देखते जाना है हमें और इस तरह से प्लेट लेना है। प्लेट का साइज आधे इंच से छोटा नहीं होना चाहिए, आधे इंच से बड़ा ही हो सकता है। आधे इंच से बड़ा होगा तो थोड़ा चल जाएगा पर छोटा नहीं होना चाहिए।
और हमें प्लेट्स इस तरह से बनानी है, ये देखिए कि हमें एक प्लेट लेना है और इसके ऊपर रख देना है, फिर दूसरी वाली प्लेट लेंगे और फिर आधी इसके ऊपर ढक देंगे। तो इस तरह से लेते जाएंगे और सेंटर लाइन पे बनाते जाएंगे, सिलाई लगाते जाएंगे। अब हमने ये वाली सिलाई तो लगा दी, अब हमें इसमें दोनों साइड और सिलाई लगानी है। तो यहीं ऊपर से स्टार्ट कर लेंगे और यहीं से हम सीधा ही मिलेंगे इस तरह से। ये देखिए ऐसे सीधी आ रही है ना, तो आपको इस तरह से ही लेना है ताकि ये प्लेट्स एकदम सीधी आते जाएं यहाँ से। इस साइड की तो हमने बना दी है एकदम सीधी सीधी, ऐसे ही हमें इस साइड की बनानी है, तो इस साइड की भी हम यहाँ से बनाना स्टार्ट करेंगे। तो देखिए फ्रेंड्स, हमारा ये नेक वाला जो बीच वाला पोर्शन है वो रेडी हो चुका है। सबसे डिफिकल्ट काम इसमें यही होता है इन प्लेट्स को बनाना। तो ये हमारा रेडी हो गया है। अब जो भी एक्स्ट्रा फैब्रिक हो रहा है हमारा, यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक इसकी हम कटिंग कर देंगे। एक्स्ट्रा फैब्रिक की हमने कटिंग भी कर दी है। अब हमें ये जो हमने पहले कपड़ा निकाला था, इसके नाप का जो कपड़ा था, इसको यहाँ पर रख देना है। इसको हमने यहाँ पर रख लिया और सेंटर से सेंटर को भी मिला दिया। अब जब हमने इसमें सिलाई लगाई थी, ये वाला जब नेक रेडी किया था तो सिलाई लगाई थी, तो ये आधा इंच हमारा दब गया, तो ये आधा इंच हमारा कपड़ा छोटा पड़ने लगेगा, है ना। तो इसलिए हम आधे इंच का दबाने का बढ़ा लेंगे। इस वाले में बढ़ाते हुए आधे इंच दूर से हम निशान लगाएंगे। आधे इंच दूर से हमने निशान लगा दिया। अब हमें लेना है और इसको रखना है और यहाँ पर इसको बराबरी से रख लेना है इस तरह से। अब हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे, पूरे यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें सिलाई लगा देंगे। पर इससे पहले हमें यहाँ से लेके यहाँ तक इसमें लेस अटैच करनी है और बीच में एक डोरी भी लगानी है। तो हमने एक डोरी बनाकर रेडी कर ली है और इसकी लंबाई है लगभग चालीस इंच। ये देखिए, तो इसको हमें यहाँ से बीच में से ऐसे लेना है और इस तरह से यहाँ से पकड़ना है सेंटर से। सेंटर से इसको पकड़ा और इसका ये जो वी वाली हिस्सा है यहाँ पर ऐसे रख के इसमें सिलाई लगाएंगे। सिलाई लगा दी तो ये हमारी चली गई इस टाइप से नीचे। अब लेना है हमें लेस और लेस को यहाँ पर रखना है और लेस अटैच करना है।
तो इसको रेडी करने के बाद ये हमें लेना है अपना मटका गला और इसके ऊपर रख देना है। इस तरह से रखेंगे, डोरी को बाहर निकाल देंगे। अब ये वाली जो हमने लाइन ड्रॉ की थी इसी के ऊपर से हमें यहाँ पर लगाना स्टार्ट करना है और इससे पहले हमें जितना भी नेक रेडी चाहिए उससे आधा इंच ज़्यादा रख लेंगे हम। तो इस तरह से आपको नीचे खसका के मतलब बराबर ले लेना है और इसके बाद आपको सिलाई लगाना स्टार्ट करना है यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक। ये जो निशान लगा है इसी के बराबरी से इसको रखते जाएंगे, इसके ऊपर सिलाई लगाते जाएंगे। इन दोनों को हम पहले ही निशान लगा लेंगे कि इसमें हमने कहाँ से स्टार्ट किया है और दूसरे वाले में कहाँ से करना है। तो दूसरे वाले में भी हमें यहाँ से करना है, यहाँ तक इसको एंड करना है मतलब। तो ये देखिए पहले ही हम इसको यहाँ पर रखेंगे जो हमने निशान लगाया है और पहले ही जो भी एक्स्ट्रा होगा वो हम यहीं पे कर देंगे इसमें अंदर साइड। बन गया है हमारा नेक। अब हमें लगाना है इसमें बस लेस। तो ये हमने लेस ले लिया, यहाँ से लगाना स्टार्ट करना है। और फ्रेंड्स आपको लेस कुछ इस टाइप की लेना है कि यहाँ से जब आप गोलाई से लेस लगाएंगे तो ये अच्छे से घूम जाए। अगर घूमेगी नहीं तो फिर इसमें हमें चुन्नट बनाना पड़ेंगी, छोटी छोटी सल बनाना पड़ेंगी, तो वो अच्छी नहीं लगेंगी। तो हमें इस टाइप की लेस लेनी है जो अच्छे से ऐसा गोलाई में घूमे, जैसे मैंने ली है कि गोलाई में आराम से घूम पा रही है। तो देखिए लेस हमने लगा दी है, इसके ऊपर यहाँ पर हम एक सिलाई और लगा देंगे। तो इसको रेडी करने के बाद हमें लेना है बैक पार्ट। बैक पार्ट को हमें सीधा करके रख देना है, फ्रंट पार्ट को इसके ऊपर उल्टा करके रख देंगे। यहाँ से मिलाएंगे, यहाँ से इस तरह से मिलाना है और इस पट्टी को इसके ऊपर पलट देना है। पक्की सिलाई लगाकर शोल्डर को अटैच करेंगे। इसी तरह से हम इस वाले शोल्डर को भी अटैच कर देंगे। डबल सिलाई लगाकर दोनों शोल्डर को हमने अटैच कर दिया है। इस तरह से हम पट्टी को पलट देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक इसको कच्ची सिलाई लगाकर इसको भी अटैच कर देंगे। पट्टी को अटैच कर दिया तो हमारा नेक तो दोनों साइड के रेडी हो चुके हैं। अब हमको लगाना है स्लीव्स, तो स्लीव्स रेडी कर लेते हैं। ये रही हमारी स्लीव्स, इनको हमें खोलना है, खोल के सिंगल कर लेना है। ये जो कट लगा है इतना हमें इसको फोल्ड करना है। तो यहाँ से ये एक और ये दो, दो पलटी में यहाँ से लेके यहाँ तक इसको फोल्ड कर देंगे। इसके बाद पलट के इस वाले को फोल्ड कर देंगे। स्लीव्स को फोल्ड करने के बाद इसको हम सीधा करके रख लेंगे। अपनी ये वाली लेस ले लेंगे, ये वाली, और इसको हम यहाँ पर रख के इसको अटैच कर देंगे। तो दोनों स्लीव्स हमारी रेडी हो चुकी हैं। इसके बाद हमें फ्रंट वाली स्लीव्स की गोलाई देखना है एंड फ्रंट पार्ट लेना है। फ्रंट पार्ट की गोलाई देखते हुए नॉर्मल स्लीव्स की तरह दोनों स्लीव्स को हमें अटैच कर देना है। अब हमें कर लेना है नीचे वाला घेर अटैच कमर में। तो ये रहा हमारा घेर, इसमें से अस्तर को लेना है organza वाले फैब्रिक को सिंगल करके ले लेना है। इसके बाद एक अस्तर ले लेना है, इसको भी उल्टा करके इसके ऊपर रख देना है। अब यहाँ से लेके यहाँ तक कच्ची सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देना है। सिलाई लगाकर हमने दोनों को अटैच कर दिया है। चोली को हमने लिया, इसमें से एक घेर ले लेंगे, घेर को हम यहाँ पर रख देंगे। अब यहाँ से लेके यहाँ तक डबल सिलाई लगाकर इसको अटैच कर देंगे इस साइड। फिर यहीं से हम चलेंगे पीछे वाली चोली पर, ये वाला घेर लेंगे, इसको यहाँ पर रख देंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक सिलाई लगाकर इस वाले को इस साइड अटैच कर देंगे। सिलाई लगाकर हमने कमर को अटैच कर दिया है। तो ये देखिए दोनों साइड की चोली हमारी लग चुकी है। इसको यहाँ से पलट देंगे और शोल्डर के पास से इस तरह से मिला देना है। ये देखिए इसके बाद यहाँ से लेना है हमें कमर के पास से ये वाला कट और ये जो नीचे वाला कट है, इन दोनों को यहाँ पर आपस में मिलाना है और मिलाते हुए यहाँ से सिलाई लगाएंगे यहाँ तक और फिर यहाँ से सिलाई लगाएंगे पूरे यहाँ से लेके यहाँ तक। तो इस साइड की फिटिंग हो जाएगी। ऐसे ही हमें इसको यहाँ से पलट देना है इस तरह से और ऐसे ही फिटिंग हमें यहाँ पर भी करनी है, यहाँ से लेके पूरे यहाँ तक और यहाँ से लेके यहाँ तक। अब हमें करना है नीचे साइड की फिटिंग, तो अस्तर को हटा देना है, दोनों organza fabric को पकड़ लेना है यहाँ से। ये देखिए पकड़ लिया। अब यहाँ से लेके पूरे नीचे तक नॉर्मली हम सिलाई लगा देंगे। इसके बाद ले लेंगे हम अस्तर, एक अस्तर को रखना है और इस organza fabric को इस टाइप से तिरछे में रख देना है और अस्तर को अस्तर से मिला देना है। अब हम करेंगे यहाँ से फिटिंग इस टाइप से, ऐसे गोल लेंगे और यहाँ से उतारते जाएंगे और यहाँ से लेके यहाँ तक फिटिंग कर देंगे। तो यहाँ तक तो हमारा organza fabric और अस्तर अटैच होगा, पर यहाँ से ये हमारा छूट जाएगा। इस वाले की और ये अंदर वाले की दोनों की हमने फिटिंग कर दी है और दोनों की अलग अलग क्यों की है, ताकि ये हमारा ऊपर वाला और जो अंदर वाला घेरा है एकदम गोल गोल दिखे। तो सीधा होने के बाद ये कुछ ऐसी आएगी और चेक कर लेना है ऐसा खड़ा करके कि अस्तर बाहर तो नहीं लटक रहा है। तो अस्तर एकदम सही आ रहा है। तो लेंगे हम यहाँ से और पहले हम इसको organza fabric को एक और ये दो, दो पलटी में इसको फोल्ड कर देंगे पूरा राउंड में। फिर लेंगे हम अस्तर को, अस्तर को भी एक और ये दो, दो पलटी में इसको भी हम पूरे राउंड में फोल्ड कर देंगे। पूरे घेर को हमने फोल्ड कर दिया है। अब ले लेना है हमें अपनी लेस और एक कॉर्नर से ले लेना है घेर और यहाँ से इस तरह से इसको लगाना स्टार्ट करेंगे और यहाँ से लगाते हुए पूरे घेर में हम इस लेस को अटैच कर देंगे। तो पूरे घेर में हमारी लेस लग चुकी है। बस इसमें अब एक ही काम बचा है, डोरी में लटकन लगाना। डोरी में लटकन लगा के मैं आपको इसको वेयर करके दिखाती हूँ। तो इस वाली ड्रेस को मैंने वेयर कर लिया है और इसके साथ बनाए हैं ये वाले सुंदर से लटकन। ये देखिए ये सुंदर से लटकन बनाना हमने आपको शॉर्ट में बता दिया है और इसके साथ बनाया है हमने ये वाला सुंदर सा दुपट्टा। और दुपट्टे में क्या स्पेशल है, दुपट्टे में है ये लटकन स्पेशल। ये देखिए इस टाइप के लटकन हमने बनाए हैं और इसको बनाना भी हमने आपको शॉर्ट में बता दिया है। शॉर्ट पहले कौन सा आएगा ये मुझे भी नहीं पता है, पर आपको दोनों Darpan Boutique शॉर्ट्स और इंस्टाग्राम पर दोनों की रील मिल जाएगी, लटकन ये वाले और दुपट्टे वाले दोनों की। और दुपट्टा वेयर करने के साथ पूरा फाइनल ड्रेस का लुक कुछ इस टाइप का आया है। तो आप लोग जल्दी जल्दी कमेंट करके बताइए कि पूरी फाइनल ड्रेस का लुक आपको किस टाइप का लग रहा है। अच्छा लग रहा है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लेना है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।